जय श्रीमन नारायण दोस्तों, 30 मई को गंगा दशहरा मनाया जाएगा। इस दिन गंगा स्नान का बहुत महत्व है। ऐसे में इस दिन गंगा में स्नान करते समय कुछ बातों का, कुछ कामों का ध्यान करने से घर में सुख समृद्धि आती है और संकट दूर होते हैं। तो चलिए आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि गंगा दशहरा पर क्या करें और क्या नहीं, और कौन से आठ कार्य हैं जो कि गंगा दशहरा पर स्नान के समय करने चाहिए। तीस मई दिन मंगलवार को गंगा दशहरा मनाया जाएगा। इस गंगा पूजन के साथ साथ गंगा स्नान का भी बहुत महत्व है। ज्योतिषों का कहना यह है कि गंगा स्नान के समय ये आठ कार्य करना बेहद ही ज़रूरी होता है। इससे घर में सुख समृद्धि आती है और जीवन के संकटों से मुक्ति मिलती है। तो चलिए आज जानते हैं इन्हीं आठ कार्यों के बारे में। इसमें सबसे पहला जो काम है वो है सूर्य देव को अर्घ देना। गंगा स्नान के समय नदी की धारा या फिर उगते सूर्य की ओर मुख करके नहाएं। गंगा स्नान के समय सूर्य देव को गंगा जल से अर्घ अवश्य दें, सूर्य देव का ध्यान करें। गंगा स्नान के समय तीन, पाँच, सात या फिर बारह डुबकियां लगाना शुभ माना जाता है। गंगा स्नान करते समय मन में छल कपट ना रखें, माँ गंगा का स्मरण करते रहें। गंगा में स्नान करते वक्त पाप धोने से ज़्यादा ज़रूरी है मन का मैल धोना ज़्यादा ज़रूरी माना गया है, इसलिए स्नान करते हुए माँ गंगा के मंत्रों का निरंतर जाप करते रहें। गंगा स्नान करते समय शैम्पू, साबुन, तेल इन सब चीज़ों का इस्तेमाल ना करें। मन की शुद्धता से गंगा स्नान करें, तभी स्नान का पुण्य प्राप्त होगा। गंगा स्नान करते समय भगवान शिव का स्मरण करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। महादेव के मंत्र के जाप करने के बाद में गंगा स्तोत्र का पाठ करना बिल्कुल भी ना भूलें। माँ गंगा का स्तोत्र के बाद उनकी स्तुति गाएं और फिर माँ गंगा को दूध चढ़ाएं। दूध चढ़ाने के बाद में माँ गंगा की आरती गाएं और गंगा तट पर एक सौ आठ दीपक जलाएं। गंगा दशहरा के दिन गंगा स्नान करते समय पितरों का स्मरण करें और माँ गंगा से उन्हें मोक्ष प्रदान करने की प्रार्थना करें। इससे पितृ प्रसन्न होंगे। गंगा दशहरा के दिन गंगा स्नान के बाद किसी भी सफ़ेद चीज़ जैसे कि दूध, चावल, मिठाई, कपड़ा, जो भी कोई चीज़ जो सफ़ेद रंग की हो उसका दान करें। अगर आप सफ़ेद गाय का दान अपनी क्षमता के अनुसार कर पाएँ तो ये और भी शुभ होगा। तो ये वो आठ काम थे जो कि आपको गंगा दशहरा के दिन गंगा स्नान के समय ज़रूर करने चाहिए। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।